नमस्कार, नेक्स्ट नाइन नियूज देख रही है आप और मैं हूँ आपकी साथ प्रग्या सिंग। आखिरकार कैसे अच्छानक याद आ गई आजम खान की। अखिरकार अब वही अखिलेश याद अव क्यों आजम खान से मिलने के लिए मजबूर होते हुए नज़रा रहे हैं। दरसल आपको बता देए के लोग सभाचुनाव सर पर हैं। तारीकों का एलान हो चुका है और 20 मार्च से नामांकन की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। ऐसे में अगर बात की जाए उत्तरप्रदेश की तो उत्तरप्रदेश में समाजवादी पार्टी 80 सीटों में से 63 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। और 17 सीटों पर यहां कॉंग्रेस पार्टी चुनाव लड़ रही है। जेल में बंद हैं। उनकी पतनी तंजन फातिमा रामपुर जेल तो बेटे अब्दुल्ला आजम हर दोई जेल में बंद है। अब यह कहा जा रहा है कि अखिलेश यादव आजम खान से रामपुर समेत उत्तर प्रदेश की अन्य सीटों को लेकर चर्चा कर सकते हैं। इंसीटों पर आखिरकार किसे उतारा जाए किसके नाम को फाइनल किया जाए इन तमाम मुद्दों पर अखिलेश अब आजम खान से बाचीत करते हुई नज़र आएंगे। अखिलेश यादव और आजम खान एक समय में दोनों के बीच एक अच्छा रिष्टा था। आजम खान के यादव परिवार से पारिवारिक रिष्टे हुआ करते थी। आजम खान जेल चले गए और अखिलेश यादव लोग सभाचुनाव की तयारियों में चुट गए। लेकिन आजम खान पूरी तरह से अलग होते हुए नज़र आएं। लेकिन अब खबर सामने आ रही है कि रामपूर सीट से अखिलेश यादव आजम खान के ही किसी करीबी को टिकेट दे सकते हैं। सूत्रों की माने तो आजम खान की बहु सिद्रा अधीब या फिर उनकी मूबोली बेटी एकता कोशिक को टिकेट दिया जा सकता है। और इसे मुद्दे को लेकर अब आजम खान से चर्चा करना चाहते हैं अखिलेश यादव। सवाल ये है कि क्या वाकए में अखिलेश को आजम खान की याद आई है या फिर इस मुलाकात के पीछे की वज़ा भीम आर्मी के चीफ और आजाज समाच पार्टी की संस्थापक चंदर शेखर आजाद हैं। दरसल आपको बता दे कि सूत्रों से ये खबर सामने आई कि कुछ दिन पहले ही चंदर शेखर आजाद ने आजम खान के बेटे अधीब आजम से फोन पर बात चीद की थी। ज़रानवे आजम खान को लेकर भावुक होते हुए नजराएं, उनका समर्थन मांगते हुए नजराएं। ये भी कहा जा रहा था कि वो भी 22 मार्च को आजम खान से मिलने के लिए सीतापुर जा सकते हैं। आजम खान को लेकर अखलेश यादव के साथ साथ अब चंदर शेखार आजाद भी पहल करते होएं नज़रा रहें। ऐसे में देखना काफी जादा एहम रहेगा कि आखिरकार आजम खान किसके साथ जाएंगे। चंदर शेखार आजाद के साथ उनका एक निजी रिष्टा है, एक भावनात्मक रिष्टा है तो वही आखिलेश यादव की पार्टी से उनका राजनेतिक रिष्टा है। अब आजम खान आखिरकार किस रिष्टे को निभाएंगे ये देखना काफी जादा एहम रहेगा। फिलाल के लिए मुझे दीजिए जासत नमस्कार।